हालो दोस्तों मैं गवर्णर आप सबका स्वागत करता हूँ मेरे यूट्यूब चेनल कोड़न बाइलोची में आज हम डिसकस करने वाले हैं सेल साइकिल और सेल डिबिजन के बारे में अंसियार्टी के चेप्टर 10 यह हेलफफुल हो सकते हैं जो नीड के स्टूडेंट हैं जिननी बोर्ट के तयारी करनी है या जो मास्टर लेवल पे ICR, DBT, CSIR या Biologist related किसी competitive exam में हिस्सा लेने वाले हैं तो आएए शुरू करते हैं आज का चेप्टर cell cycle and cell division अगर हम बात करेंगे level of organization का तो सबसे पहला लेवल आता है cellular level, cell के बाद आता है multicellular level, इसके बाद आते हैं tissue, इसके बाद organ, organ system and then body organization यह complex organism में होता है Unicellular, Micronism, Cellular level के होते हैं, कुछ eukaryotes भी हैं, जैसे के protesta, prokaryotes में आते हैं, जैसे bacteria इस अर्थ में single cell species से लेकर complex body organization के species भी पाए जाते हैं जब पहली बार इस तरते पे जीवन का विकास हुआ था, तो वो single cell से हुआ था, single cell से development और evolution के होते होते यह multicellular और fake organ system और body racer के तरफ move किया तो अगर इसके बारे में अच्छे तरह से जानना है, तो हमारा एक और lecture होगा, origin of life on earth, आप उसमें अच्छे तरह से देख सकते हैं अभी हम लोग बात करने वाले हैं cell division के बारे में growth and reproduction, यह दो main character है cell के, कोई भी living organism है, उसमें growth होता है और reproduction होता है सभी cell reproduce होते हैं, दो cell में divide होते हैं, एक cell है, यह reproduce होगा, दो daughter cell बनाएगा division दो तरह से होते हैं, एक तो होते हैं, कि metotic division होते हैं, नार्मल ऑन स्वह में पाती जाते हैं और दूसरा होता है मियोटिक डिविजन, मियोटिक डिविजन होते हैं गेमिट फॉमिशन के लिए, तो आए हम लोग देखते हैं कि किस तरह से मियोटिक डिविजन होता है, कहां होता है, किस तरह से मियोटिक डिविजन होता है और कहां होता है, ग्रोथ और डिविजन के यह समझते हैं cell division को, cell divide करने के लिए सबसे पहले क्या करता है, एक normal cell है, अगर इसको divide होना है, सबसे पहले enlarge होगा, यह enlarge होने के बाद यह अपने DNA को duplicate करेगा, replication होगा, DNA replication, replication होने के बाद यह chromozome को separate करेगा, chromozome separation के बाद, इसमें nuclear division होगा, जब दोनों nucleus divide कर जाएंगे, तब इसके cytoplasm का division होगा, nucleus division का हम लोग काते है, karyokinesis, karyo का मतलब होता है nucleus, kinases मितलब तूटना, और cytoplasmic division का हम लोग काते है, cytokinesis, cytoklasm kinases का तूटना, जब cytoklasm का division होगा, यह दो daughter cell, free daughter cell में convert हो जाएंगे, अब इस दो free daughter cell में इसके दो fat है, आइधर तो यह किसी खास function के लिए activate हो जाए, आइधर यह again division के लिए ready हो जाए, अगर यह again division के लिए ready होता है, तो यह एक फिर से cycle बनाएगा, फिल से enlarge करेगा DNA duplication होगा, chromosome separation होगा और इस पूरे प्रोसेस को हम लोग कहेंगे, cell cycle, तो cell cycle का एक definition क्या लिखेंगे, it is the sequence of event by which a cell duplicates its genome, synthesizes the other constituent of the cell and eventually divides into two daughter cells, इस टर्म में जे cell cycle, हेलो, मैं हूँ गौरोड और आप देख रहे हैं कोड़न बालोजी, अगर आप हमारी चैनल पर नयत हैं, हम आपको बता दें, कि biological classification के सारे lectures अब लेवल हैं, अलाग अलाग उसके कई parts में भी lectures अब लेवल हैं, किसी चीक competition का exam देना है, तो आप जल्दी समारे चैनल को सस्क्राइब कर लिजे, और ऐसे ही आपको वीडियो में बेंते रहेंगे, तो बालोजीकल classification से अगर जानकारी चाहिए, तो आप description में दिये हुए link के द्वारा, बालोजीकल classification का वीडियो देख सकते हैं, आज हम लोग बात करने वाले हैं, sales cycle और sales division के बारे में, तो अब हम लोग आते हैं, sales division पर, तो क्या condition है, sales crew division होने का, क्यों वो divide करता है, how do sales know when to divide, सबसे पहले हम लोग देखें, क्या condition होता है, तो इसके कई कारण हो सकते हैं, पहला कारण है कि, यह replace करता है, old या dead या damaged cell को, अगर कोई cell damage हो गया, old हो गया, तो उसको replace करता है, अगर organism grow करता है, तभी cell को division करना होता है, एक human body में, nearly 2 trillion cells, everyday divide करते हैं, 2 trillion, and क्या आप चांते हैं कि, तकरिबन 30,000 to 40,000 dead skin cells, every minute हम लोग lose करते रहते हैं, the total number, जो होते हैं, किसी cell का एक organism में, वो size में, पर्षन का क्या size है, बट एक अनुमान लगा के, बालोजिस्ट यह बताते हैं, कि यह इसका number around, 37 trillion cell होते हैं, तो कैसे cell को पता चलता है, कि उसे कब divide करना है, तो इसके दू उख्य कारण है, एक तो cell regulation, यह division को regulate करता है, communication को दोरा, एक cell दूसरे cell से communicate करते हैं, chemical signal के दोरा, उस chemical signal एक protein है, जिसको में लोगाते हैं, cyclin, इसके दोरा communication करता है, और उसको signal देता है, कि divide अब करना है, या stop हो जाना है, दूसरा है कि, nuclear cytoplasmic ratio, इसको में लोग, n by c ratio से भी जानते हैं, या n c ratio से भी काते हैं, यह ratio है, nucleus के volume का, और cytoplasm के size का ratio है, किसी cell के अंदर, तो जब यह ratio, n by c ratio disturbed होता है, तो cell division स्टार्ट होता है, यह भी एक signal है, cell division स्टार्ट होने के लिए, अब simple समझे, आपकी एक cell है, यह मालेजिये, कि इसका nucleus और cytoplasm का volume है, maybe यह 4 is to 3 हो सकता है, या 3 is to 1 भी हो सकता है, अब suppose कि cell enlarge होने लेगा, cell इतना enlarge हो गया, nucleus single है, तब एक nucleus से, पुरे cell को monitor करना, इसके लिए मुश्किल हो रही है, ऐसे अस्थिती में, इस cell खुद को divide करके, दो nucleus में, cell division होगा, पलिकरिव कानेसिस होगा, और फिर इस दो daughter cell में divide कर जाएंगे, यह भी एक कारण है, cell division का, अब आईए कि cell division का दौरान, important क्या-क्या events होते हैं, सबसे पहला है कि एक normal cell होता है, तो वो enlarge होता है, मतलब growth करता है, size में, सबसे पहले cell growth करेगा, इसके growth करने के बाद, वो DNA replication करेगा, हम लोगों ने पीछे shortcut में देखा है इसे, और जब DNA replicate हो जाएगा, तब भी divide करेगा, cell division में दो फेज आएंगे, फिर होगा cytokinesis, cytokinesis मतलब होता है cytokinesis में चूटना, तो पहले nucleus का division होगा, और फिर cytokinesis का division होगा, इसके बाद उससे दो daughter cell बनेंगे, जिसमें की intact genome होगे, intact genome कहने का मतलब है, एक ऐसा genome जो damaged ना हो, जो बिलकुल absolute हो, तो intact genome के साब दो progeny होगे, इस सारे events जो होते हैं, वो एक genetic control में होता है, तो पूरे cell cycle में, अगर phase देखें इसका, तो यह matotic phase है, यहीं का division होता है, केरियो कैनेसिस और सैटो कैनेसिस, इसके बाद यह G01 phase में आता है, G0 यहाँ पर नहीं लिखा गया है, G0 बताएंगी कि इसको कैसे यह क्यों लिखा जाता है, क्यों cell cycle के अंदर नहीं लिखा जाता है, तो G1 phase आया, इसके बाद S phase होता है, synthetic phase, इसके बाद फिर G2 phase आता है, तो G1 phase एक gap है, division of synthetic phase के बीच में, एक एक करके हम लोग इसको देखेंगे, कि किस तरह से यह phase काम करते हैं, और क्यों इसका नाम ऐसा दिया गया है, अगर shortcut देखेंगे, यह पूरा को हम लोग inter phase करते हैं, यहां से यहां तक, और इसको metotic phase करते हैं, तो overall इसको दो phase में बाटा गया, एक metotic phase, दूसरा inter phase, अब आते हैं, cell cycle के बारे में, हम लोग जो बात करेंगे अभी, एक typical eukaryotic human cell के बारे में बात करेंगे, कि cell cycle human में कैसा होता है, एक human cell में cell cycle approximately 24 hour के होते हैं, यह कम भी हो सकते हैं, डिपेंड करता organism के, जैसे कि east में cell cycle सिरी 90 minute के होते हैं, इसको मिल लिए दू भाव में बाता जाता है, एक interface, दूसरा mitotic phase, m phase, interface approximately 95% time लेता है, यहनि कि 24 hour, 23 hour interface ही होते हैं, और cell division में approximately 1 hour का समय होता है, यह बहुत कम टाइम लेता है, आई figure pen पर देखते हैं, यह यहां से यहां तक, यह mitotic phase है, यहां पर tip zone होता है, cell division, और यह पूरा यहां से यहां तक, यह interface है, interface में कई stage होते हैं, उसकी chromosome की behavior phase को, तीन अलग अलग भाव माटा गिया है, interface को हम लोग resting phase भी करते हैं, पहला है इसमें, G1 phase, gap 1 phase, दूसरा है S phase, synthetic phase, तीसरा है G2 phase, और G2 phase के बाद, आता है M phase, जो की division का phase है, G1 phase, जो होता है, यह preparatory phase है, इसमें prepare होते हैं, cell division के लिए, S phase में synthesis होता है, cDNA replication होता है, और G2 phase में, protein assembling होता है, prepare होता है, cell division के लिए, तो हम लोग इसको एक एक करके पढ़ेंगे, M phase, जो start होता है, nuclear division होता है, हम लोग पहले बात कर चुखेंगे, उसमें पहले होता है, karyokinesis, और दूसरा होता है, cytokinesis, अब इंटर phase में, हम लोग एक एक करके बात करते हैं, सबसे पहला है, gap 1 phase, G1 phase, G1 phase एक इंटर्फल है, synthetic phase और division के बीच का, इसका बहुत महात तो नहीं है, इसमें बस यह होता है, कि इसमें metabolically active हो जाते हैं, इसमें खुद को enlarge करेगा, मतलब preparatory phase है, इसमें खुद को prepare करता है, कि अब हमें division के तरफ move करना है, इसके बाद आता है synthetic phase, synthetic phase हम लोग नाम से जानते हैं, कि इसमें synthesis होगा, animal cell में, S phase के दौरान दो काम होते हैं, एक DNA replication होता है, दूसरा, centriol का duplication होता है, क्यों हम कर रहा है कि animal cell, क्योंकि plant cell में, centrosome नहीं पाया जाते हैं, आप वेल नून होगे इस बात से, कि plant cell, higher plant cell में, centrosome नहीं होते हैं, इसलिए हम बात करें हैं, animal cell का, animal cell के दौरान, S phase में DNA replication होता है, और centriol का duplication होता है, ये दो काम होते हैं, the DNA replication nucleus में होता है, और centriol का duplication, cytoplasm में होता है, अगर initial amount DNA का, 2C माल लेते हैं, तो S phase में, ये बढ़कर 4C हो जाता है, हम number of chromosome की बात नहीं कर रहे हैं, number of chromosome change नहीं होते हैं, अगर deployed है, इसमें 2N है, तो number of chromosome G1 phase में भी 20 होगा, S phase में भी 20 होगा, number of chromosome change नहीं होते हैं, स्रिफ amount of DNA डबल हो जाता है, G2 phase, G2 phase में हम लोग जानते हैं, कि protein synthesis होगा, और assembling होगा, तो हम लोगों ने देख लिया, G1 phase, preparatory phase था, इसके बाद S phase आया, जिसमें 2 हुआ, DNA replication दो function होगे थे, दूसरा, अगर animal cell है, तो centriol का duplication, इसके बाद आया, G2 phase में, protein synthesis होता है, और prepare होता है, matosis के लिए, अकसर मैंने class में देखा है, कि बच्चे इस बात की सिकायत करते हैं, कि किस तरह से, ये number of DNA डबल होता है, और number of chromosome डबल नहीं होता है, इसको दूबारा से बताईए, इसलिए मैं इसे फिर से दूबारा से discuss करता है, अगर आप समझ गया है, तो बहुत अची बात है, एक बार मैं इसे फिर से discuss कर देता हूं, समझाने का प्रयास करता हूं, कैसे होता है ये, तो हुमन के केस में हम लोग जानते हैं कि, 2N होते हैं, 46 chromosome होते हैं, नॉर्मल कंडिशन में, अब मान लाते हैं कि, 2N बराबर हो गया, number of chromosome 46, या तो 23 pairs, 2C हो गया normally, amount of DNA, एक normal diploide cell में, S-phase में क्या होगा, DNA duplication होगा, यहाँ chromozome नहीं change हो रहा, DNA duplicate कर रहा है, मतलब amount of DNA double हो जाएगा, अगर initial DNA, 2C है, तो जब duplication होगा उसका, तो इनकी जो के होगा, फोर सी हो जाएगा, बट यहाँ number of chromosome में, कोई change नहीं होगा, इसको मोग ऐसे समझ सकते हैं, suppose, मान लिजए कि, आपकी गाड़ी में 46 carry bag है, घर ले जाने के लिए, अगर हर एक carry bag में, 1 kg का object आप कुछ ले जा रहा है, तो 46 carry bag है, तो टोटल नॉर्मल वर्क अगर आप करेंगे, तो कितना kg ले जाएगा, 46 kg, 46 carry bag में, अब, यहाँ 2N बरापर मन लेते हैं, 46 यह 23 pair of carry bag है, तो एमाउंट केतना ले जा रहा है हैं, एक carry bag में, 46 carry bag है, 46 kg हुआ, अब, इमेडियेट आपके घर से call आता है, और आपको कहाता है, कि सेम चीजें, अपने कजीन, फ्रेंस, यह सेस्टर, किसी के लिए, लेते आना है, अब आप क्या करेंगे, आपके पास सिर्फ 46 carry bag है, और आपको सब चीज, फिर से उतना ही ले जाना पड़ेगा, तो आप डबल कर देंगे, नमर अबजक्ट को, तो amount of object आपके पास, डबल हो जाएगा, लेकिन आपके पास carry bag 46 है, तो आप क्या करेंगे, एक carry bag में, दो kg का object रखेंगे, तो 46 carry bag है, और हर एक में आप, दो kg का object रखेंगे हैं, तो carry bag अभी भी आपके पास कितना है, 46 है, अचलब 23 pairs है, अगर हम लोग मान लेते हैं, एक carry bag तो एक chromosome, तो अभी भी 46 chromosome ही है, बट हर एक carry bag में आप, एक kg के जगा पे, दो kg का object है, इसी तरह से हम लोग समझ सकते हैं, क्रोमोजोम के case में, कि नम्मर अब क्रोमोजोम, 23 pairs ही होंगे, 46, बट हर एक क्रोमोजोम में, amount of DNA जो होगा, वो double हो जाएगा, इस तरह के questions, competitive exam में आते रहते हैं, ये सवाल मेने लिया है, कि 2019 से, Life Science के, Botany section में सवाल लाया होगा है, A cell in G1 of interface has 12 क्रोमोजोम, 9 phase 1 of meiosis, the number of DNA molecule per cell will be, कितना होगा, तो ये बहुत ही easy सवाल है, बस इसको समझना है, तो नम्मर अब क्रोमोजोम है, 12, G1 phase में है, मतलब ये preparatory phase में है, ये preparer हो रहा है, मतलब ये एक normal deployed cell है, नम्मर अब क्रोमोजोम 12 है, अब S phase में, ये divide double हो जाएगा, इसका amount of DNA double हो जाएगा, और फिर ये division में जाएगा, और फिर ये, प्रोफेज में आएगा, अब स्प्रोफेज में जाएगा, तो नम्मर अब क्रोमोजोम, ये नहीं पूछ रहा है, ये पूछ रहा है, अब स्प्रोफेज में जब ये आएगा, इसका amount of DNA double हो गया होगा, मतलब की, इसमें 24 हो जाएगा amount of DNA, इसका answer, अब ही हम लोगों ने चर्चा किया, जी वन फेज के बारे में, एस फेज के बारे में, जी टू फेज के बारे में, ये जी जीरो फेज क्या है, ये छूटा वह, चलजिये आजिये इसको discuss कर लेते हैं, कि जी जीरो फेज क्या है, इसका क्या rule है, जी जीरो फेज को, कवैसिंट स्टेज भी कहते हैं, एड़न्ट एंइमल में, कुछ ऐसे सेल्स होते हैं, जो division नहीं करते, जैसे कि हट से, division नहीं करते, और बहुत से ऐसे cells होते हैं जो सिर्फ और सिर्फ occasionally divide करते हैं जब काम पड़े जैसे की replace करना हो या cell damage हो गया हो injury हो गया हो cell death हो तब ही divide करते हैं तो ऐसे cells जो division के बार जैसे की metotic division हो गया और वो specify हो गया या आप तुसको divide नहीं करना है तो वो G0 phase में चले जाते हैं और जिनको divide करना होता है वो G1 phase में जाते हैं जो G0 phase में जाते हैं वो inactive हो जाते हैं division को लिख उसे अब division नहीं करना वो कोई function के लिए specify हो जाएगा जो G1 में जाते हैं वो metabolically active होते हैं और divide के लिए आगे बढ़ते हैं यह वो slide जा हम लगोन पीछी देखा था कि जब दो daughter cell होता है तो either तो वो फिर से division के लिए चला जाएगा अगर division के लिए जाएगा तो से G1 phase में जाना होगा, metabolically active होगा और फिर यह enlarge होगा, DNA multiplication होगा, फिर यह division के लिए ready होगा अगर यह division नहीं करना हो किसी function के लिए जाना हो तो यह G0 phase में चला जाएगा और फिर यह metabolically inactive हो जाएगा, cell division नहीं करेगा बलकि यह function करेगा एक सवाल है कि adult human में heart cell क्यों divide नहीं करता अभी अभी का एक research paper है यह 2018 में published हुआ है adult heart contains no stem cell, adult heart cell में stem cell नहीं होते हैं G0 phase का क्या conclusion निकला, cell in this stage remain metabolically active but no longer proliferate unless called on to do, so depend on the requirement of the organism मतलब यह तब तब तक अब metabolically proliferation के लिए नहीं जाएगा जब तक कि इसे कोई signal नहीं मिलता कोई call नहीं आता और organism के body से कि अब इसे divide करना है तब तक यह metabolically active तो रहेगा बड़ division के लिए नहीं जाएगा अब हम लोग बात करते हैं M phase का हम लोग उने G1 phase देख लिया, S phase देख लिया, G2 देख लिया, अभी हमने G0 भी पढ़ लिया, अब हम लोग आते हैं M phase M काने का मतलब हम लोग पढ़ेंगे cell division के बारे में तो पहले हम लोग पढ़ते हैं कि mitotic cell division के बारे में Since the number of chromosome in parent and progeny same in the cell इसके progeny में उतना ही number of chromosome है इतना parent में होते हैं यह ही इसका specific है, इसलिए इसको equational division काते हैं मियोसिस को reductional division काते हैं क्योंकि इसमें number of chromosome हाफ हो जाते हैं लेकिन mitosis को equational division काते हैं क्योंकि इसमें number of chromosome सेम होते हैं जितना parent में होते हैं, notar में भी उतना ही होता है तो इसमें सबसे पहले आगा karyokinesis M phase में अगर माटोटिक जानना होगा सबसे पहले karyokanesis होगा फिर cytokanesis होगा karyokanesis में इसे चार बागों में बटा गया है pro phase, metafase, inner phase, telophase PMAT PMAT pro phase में क्या होता है ये prepare होता है condensed हो जाएंगे chromosome इसके बाद metafase में visible हो जाता है metafase सबसे best stage है chromosome का study के लिए inner phase में separation होने लगता है और telophase में दो dotter cell बन जाते हैं चलिए एक एक करके इसमें देखते हैं कि किस-किस तरह का process होता है सबसे पहला है pro phase हम लग और S phase और G2 phase में देख लिया कि S phase में DNA double हो गया था और G2 phase में protein का synthesis होगा था और एक और चीज था जिसका synthesis होगा था animal cell में वो था centriol S phase में इसका duplication होगा था centriol का प्रोपेज का क्या पहचान है इसके दो पहचान है पहला कि initiation of condensation of the chromosomal material chromosomal material जो है वो condensation होने लगेगा उसका दूसरा है जो centriol वहाँ duplicate किया था S phase में वो move करेगा opposite pole के तरफ दोनों opposite pole पे centriol move करने लगेगा जब प्रोपेज कंपलीट होने वाला रहेगा तो कैसे पहचान है प्रोपेज कंपलीट होने वाला है उसके कुछ characteristic feature है तो chromosomal material condensed to form the compact metotic chromosome chromosome बनाने लगेगा दूसरा characteristic feature है chromosomes are seen to be composed of two chromatrix attached together at the centromere अभी हम लोग देखेंगे कि centromere basic knowledge है यह सब आपको आता ही होगा फिर भी हम लोग एक बाद चेक कर लेंगे centromere क्या होते है sister chromatrix क्या होते है तेसरा इसका है कि initiation of assembling of metotic spandum the microtubules और चौथा proteinous component the cell cytoplasm helping the process तो प्रोपेज का normally जब initiate होगा तो chromosome बनने लगेगा और अंतीम होते होते metotic chromosome बन जाएंगे दोनों pole पर centriol पहुंच जाएंगे और assembling होना शुरू होगा spandum का और microtubules का सबसे end में जब प्रोपेज इंड होने लगेगा तो Golgi complex, endoplasmary reticulum, nucleus और nuclear envelope जो हैं वो disappear हो जाएंगे metaphase metaphase का characteristic feature यह है कि इसमें nuclear envelope का disintegration होने लगता है और इसमें एक chromosome special chromosome formation होता है सबसे ज़्यदा study के लिए हम लोग chromosome का अगर study करना होता है था हम लोग metaphase का chromosome को use करते हैं यह metaphase का chromosome है इसको हम लोग काते हैं kinetocore यह है centromere यह है chromatids यह telomere है kinetocore का क्या function है कि यह kinetocore यह क्रूमोजोम है यहाँ पर kinetocore होता है जब spandle favor इससे attached होते हैं जब खीचती हैं जब separation होने लिए एना फेज में spandle favor यहीं से attached होते हैं और separation होता है इस फेज में clearly microscope में अगर आप देखेंगे तो खूमोजोम आप देख पाएंगे इसलिए morphological study एगर क्रोमोजोम का करना होता है तो हम लोग इसी stage में करते हैं मेटाफेस क्रोमोजोम दो क्रोमेटिट्स sister क्रोमेटिट्स से बने हुए होते हैं sister क्रोमेटिट्स इसको कहते हैं हम लोग जो एक दूसरी से जुड़ा होता है centromere के कारण हम लोग ने इसके structure देखा है जो sister क्रोमेटिट्स हैं जो centromere के कारण जुड़ा होता है और इसमें एक और structure होता है काइनेटो कोर्स यहां लिखा हुआ है काइनेटो कोर्स यह क्या है centromere के surface पर एक structure होता है जिसको काइनेटो कोर करते हैं और यह spandle fiber जो होते हैं वो attachment के लिए helpful होते है मेटाफेज का की feature क्या है मेटाफेज का की feature है Spandle fiber attach to kinetocore of chromosome kinetocore में attach होने लगेगा chromosome are moved to the spindle equator and get aligned long metaface plate through spandle fiber to both poles मेटाफेज हम लोग well known है इस stage के लिए कि सभी जो है यहाँ figure में देख सकते हैं equator पर जमा हो जाता है सभी chromosome इस पंडल fiber से जुल गया है और equator एक plate बनाता है इसको मेटाफेज plate next है एनाफेज एनाफेज में क्या होता है कि जो beach plate में बन गया था यहाँ पर मेटाफेज plate में वह भी split होते हैं दोनों पोल के तरफ तू डॉटर क्रोमेटिट्स आपस में दूट जाएंगे सबसे बड़ा अंतर जो मेटाफेज में होता है वह एनाफेज में होता है अगर मेटाटिक का है तो इसमें centromere डिवाइड करते हैं अभी इसमें 4 दोसिस्टर क्रोमेटिट्स थे इसमें centromere अपस में था यह आपस में split हो गया आधा इस पार चला गया आधा उस पार चला गया यही मियोसिस में नहीं होता है जिसके वज़े से वहाँ नम्मर अप क्रोमोजों हाफ हो जाते हैं आगे हम लोग देखेंगे वही मियोसिस में की तरह से नम्मर अप क्रोमोजों हाफ हो जाते हैं आपोजिट पोल के तरह इना फेज में चला जाता है इसका कारेक्टरिस्टिक वेचर यह है कि centromere split and chromatids separate centromere split होगा chromatids separate होगे chromatids move to the opposite pole सितना इसका एना फेज में separation का ही काम होता है next phase है telophage telophage में दो daughter cell बनेंगे chromosome that reached their respective poles deconstraint and lost their individuality the individual chromosome can no longer be seen and chromatids material tends to collect in a mass in two plates यहाँ से यह एक अलग plate बन गया यह एक अलग plate बन गया दोनों division अब चुकी telophage में अब cytokinesis होना होगा karyokinesis हो गया nucleus divide हो गया अब cytokinesis होगा इस stage का जो key event है हो है chromosome cluster at opposite spindle pole nuclear envelope assembled around the chromosomes nucleus, golgi apparatus and ear reformed अब यह अब nucleus का division हो गया है अब assembling होगा nuclear envelope आएंगे और इसके बाद सभी reappear होंगी nucleolus, golgi apparatus, endoplasmic reticulum और इसके बाद फिर cytoplasm का division होगे दो डॉक्टर से में convert हो जाएगा तो आते हैं cytopinesis पे cytopinesis मतलब division of cytoplasm animal cell के case में जब plasma mirror upper furokip variance हो जाता है तो हम लोग यह मांते हैं cytopinesis हो गया है plant के case में wall formation start होता है cell के center से जहां पे plate होता है lateral wall बनता है the formation of new wall begin with the formation of simple precursor called the cell plate सबसे पहले यह जब division होता है तो यहां पे cell plate का formation होता है middle lamella में दो adjacent cell के बीच में middle lamella होता है वो cell plate से बनता है cytopinesis के time पे जब division होने लगता है cytoplasm का तो organelles like mitochondria plastics यह distribute होते हैं दोनों doctor cell में किसी-किसी organism में karyokinesis होने के बाद तुर्ण cytoplasm नहीं होता है और ऐसे case में माने जी यह cell है इसमें karyokinesis हो गया दो nucleus बन गए लेकिन इसमें cytoplasm नहीं हो पाया दोनों cell का cytoplasm divide नहीं हुआ तो यह एक ही cell के अंदर cytoplasm में दो nucleus होंगे इसको हमसे citium cell कहते हैं अगर आपने मेरा biological classification का lecture देखा है तो उसमें हमने बताय था कि fungus के case में जब हाइफा में separation नहीं होता septa नहीं होता तो कई nucleus होते हैं उसमें इस तरह से और वैसे cell को जिसमें एक cytoplasm में कई nucleus होते हैं उसको हम लोग करते हैं sinusitic cell यह sinusitic condition animal के case में इसको citium cell कहते हैं plant का अगर example लें तो liquid induced pump coconut यह इसमें केरियो कानेसिस तो होता है लेकिन सैटो कानेसिस नहीं होता तो multi nucleated condition rise हो जाता है अब matosis का significance क्या है सबसे पहला significance है matosis का कि यह एक equisional cell division है number of chromosome daughter में होते हैं जितना की parent में होते हैं और यह division restricted होते हैं diploid cell में but कुछ lower plants होते हैं और कुछ insects होते हैं जिसके hypoide में भी matosis का division होता है matosis से diploid daughter produce होते हैं यह हमेशा somatic cell में होता है और identical होते हैं genetic complement होते हैं identical होते हैं जिस तरह से parent होते हैं उतना ही chromosome होता है और इसका genetic component उसी तरह से identical होते हैं इसका दूसरा significance है कि यह growth करते हैं मियोसिस सिर्फ gamit formation के लिए होता है जितना भी division होता है मियोसिस होता है cell growth result in the disturbing the ratio between the nucleus and the cytoplasm यह हम लोगों ने बात कर लिया है यह कह रहे है N by C ratio के बारे में nuclear volume of cytoplasmic size के बारे में अगर यह disturb होता है तो cell division होना जरूरी है क्योंकि एक ही cell अगर enlarge हो जाया और छोटा nucleus हो तो इसको control नहीं किया जा सकता है इस बज़े से जब cell enlarge हो जाते हैं तो इसमें nucleus का division होता है और यह cell division के दरब move करता है एक significant role है matosis का repair में अगर कहीं damage होता है या injury हो जाता है तो repair के लिए matosis division कहोना जरूरी है अब इसका fifth significance है cell of the upper layer of the epidermis cell of the lining of the gut and the blood cell are being constantly replaced हम लोग जानते हैं का RVC का life cycle कम होता है तो वो जो हमेशा RVC बनते रहता है या आपका epidermis का cell है वो damage होता है उसको replacement करने के लिए matosis division होते रहता है matosis division in the meristematic tissue अगर plant की बात करें तो meristematic tissue जो होता है इसे apical meristem, lateral cambium इन सभी जगों पर matosis division होता है उसके growth के लिए अगर root का length बढ़ रहा है तो somatosis division हो रहा है और plant के तो throughout life होते रहता है अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो please like और subscribe करें और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो दूसरों को share करें और मदद करें और please bell icon के दबाना बिल्कूल भी मना भूले ताकि आने बाले वीडियो का notification आप तक पहुंचता रहे thank you अब हम लोग आगे बढ़ते हैं meiosis की तरफ matosis complete हो गया meiosis का main role होता है gamit formation करना किस specialized deep white cell से specialized deep white cell काने का मतलब है कि जो आपका germ cell होता है जहां gamit formation होता है जैसे animal के case में अगर human के case में बात करें तो sperm होता है male gamit और ovum होता है female gamit इस gamit के formation के लिए meiosis division का होना जरूवी है इसका खास बात यह है कि number of chromosome जितना parent में होते हैं इसके daughter में उसके half होते है number of chromosome और एक cell से 4 cell बनते हैं 4 cell बनते हैं इसका मतलब इसमें दो division होता है पहला को हम लोग करते हैं meiosis 1 दोसरा को करते है meiosis 2 एक है करके हम लोग देखेंगे के इस तरह से यह है meiosis ensure the production of haploid phase अगर haploid phase चाहिए meiosis होना पड़ेगा और diploid phase चाहिए fertilization होना पड़ेगा fertilization restore the diploid phase and meiosis ensure the production of haploid phase पहला की feature है कि यह two sequence well cycle होते है पहले एक हम लोग करते है meiosis 1 जो की reductional division है इसी number of problem hapl हो जाते है अग दूसरा है meiosis 2 जो की emotional division है और यह matrosis के जैसा ही होता है division तो होते है लेकिन DNA replication एक ही बार होता है पहले cycle में ही सिर्फ DNA का replication होता है लेकिन division यह 2 cycle में पूड़ा करते है meiosis 1 तब start होता है जब parental chromosome replicate कर चुके होते हैं 2 identical sister chromatids बना लिए होता है S page में तब meiosis 1 सुरू होता है इसमें बहुत सारे events होते हैं homologous chromosome comparing recombination synapses बहुत सारे events होते हैं जो essential है meiosis के लिए main feature जो इसका है कि meiosis 2 के end में 1 cell से इसमें 4 cell होते हैं आए कुछ term को discuss कर लेते हैं जिसका meiosis में यूज होगा अभी अगर आप term अच्छे से समझ लिया होगी तो तर आपको meiosis समझने में जाद आसानी होगी सबसे पहला term है homologous chromosome homologous chromosome काने का मतलब है यह same gene है जो gene यह होगा वह gene यह होगा लेकिन यह different allele है allele काने का मतलब होता है कि alternate form of gene alternate form of gene alternate form of gene आप allele समझते होगे अगर अगर यह tt है यह दोनों आपस में allele है gene एक ही है लेकिन contrasting character को support करता है यह allele है तो वैसे यह same gene है बट different allele है आपस में कोई सम्वन नहीं है यह होगा homologous chromosome non homologous chromosome काने का मतलब हुआ different different gene है आपस में कोई सम्वन नहीं है यह होगा non homologous chromosome अब homologous chromosome कैसे बनता है यह मान लिजिए कि एक आपका chromosome है यह centromere है यह chromatids है जब यह replication करेगा तो अपने जैसा एक और chromatids बनाएगा जब अपने जैसा एक और chromatids बनाएगा इसी को हम लोग कहेंगे sister chromatids यह है sister chromatids और यह हो जाएंगे homologous chromosome यह आपस में homologous chromosome होंगे और इसके जो chromatids है parent cell है meiosis 1 जो होता है यह complex है meiosis 2 तो सेम होते हैं या meiosis 1 और यह होगा meiosis 2 meiosis 2 as a matotic division है process 1 complex है और इसी में number of chromatids हो जाते हैं तो यह देखते हैं कि meiosis 1 किस तरह से काम करता है सबसे पहला है prophase prophase 1 इसलिए कर रहे हैं क्योंकि अब हम लोग बात कर रहे हैं meiosis 1 का meiosis 1 है prophase 1 कर रहे हैं अगर meiosis 2 रहता prophase 2 का नाम देते हैं तो prophase 1 क्या करता है यह longer होता है more complex है compared to the other meiotic phase कोई और meiosis लेते हैं या meiosis लेते हैं उसके प्रिक्षान यह जो meiotic का prophase 1 है यह ज्यादा complex और लंबा होता है इसके लिए इसको बहतर समझने के लिए इसे पांच भागों में बाट दिया गया chromosomal behavior के अधर पर कि इसमें क्रोमोजोम इस स्टेज्म की तरह से behave करते हैं इसके तरह से पांच भागों बाटा गया पहला है लिप्टोटीन, दूसरा जाइगोटीन, पैकेटीन, डिपलोटीन, डायकाइनेस, ल, जड, पी, डी, डी सुरू सुरू में फेज याद रखना मुस्किल होता है तो आप इसको कोई कोट्स या कोई गाना किसी पर भी बिठा के इसको याद कर सकते हैं एक सिंपल साइग्जामपल मैं आपको देता हूँ इससे की लटकते जूलफों पे दो दिवाने आप इयाद कर सकते हैं आप कोई भी खुर्स भी ठा सकते हैं या आपको ऐखर ऐसे याद रहता था आप ऐसे भी याद कर सकते हैं पहला दो स्टेज सॉड होते हैं पैकेटिन, पहलाalyst 것처럼 सुरू करते हैं एसो स्वीट करते हैं, आपस में ही इसको हम लोग काते हैं, सिनाप्सिस सच पेयर्ट क्रोमोजोम और कॉल्ड हम लोगों इसलिए हम ने पहले आपको टर्म बता दिया है कि हम लोगों क्रोमोजोम किसको काते हैं, पेरिंग हुआ इसके बाद chromozome synapses is accompanied by the formation of complex structure for the syneptonomal complex syneptonomal complex काते हैं आपको figure में आगे बताते हैं कि यह क्या है जब दो आपस में chromatids जोड़ते हैं तो उसमें एक complex formation होता है exchange होता है तो उसी syneptonomal complex काते हैं यह होते हैं homologous chromozome जब आपस में bivalent tetraad बनाते हैं तो ऐसे complex का formation होता है यह देखिए pro phase 1 synapses होगा तो homologous chromozome है यह यहां sister chromatids है यह एक sister chromatids यह हैं दुनो यह tetraad का formation हुआ यह दुना आपस में जुड़े यहां अच्छे से दिखा गया है synaptonomal complex यह है आपका यह आपस में एक homologous chromozome आपस में जुड़े आपस में एक pairing होता है इसी हम लोग करते हैं synaptonomal complex यह यह homologous chromozome के बीच होता है अब हम लोग आते हैं packaging stage में क्या होता है कि bivalent chromosome clearly visible हो जाते हैं यह tetraad इसके बाद इस stage का characteristic feature recombination nodule है recombination nodule मतलब यहाँ पर figure में आप देख सकते हैं इसका in large figure में आपको दिखाऊंगा भी यह एक site है जहाँ पर crossing over होता है जहाँ crossing over होता है दो non-sister chromatrix के बीच में उसको हम लोग आते है recombination nodules दो homologous chromosome के non-sister chromatrix के बीच में crossing over के site को हम लोग आते है recombination nodules recombination किसके बीच होता है दो homologous chromosome के बीच और यह packet इनके end होते होते complete हो जाता है तो crossing over क्या है crossing over is the exchange of genetic material between the two homologous chromosome यह genetic material का exchange होता है और इससे recombination होता है कि जो combination पहले से genetic material का है वो recombined होगा कुछ change होंगे और recombined हो जाएगा यह हम देख सकते हैं यह sister chromatrix है यह homologous chromosome है और यहां पर यह crossing over हो रहा है यह एक chromatrix इसका और यह chromatrix इसका non-sister chromatrix आपस में crossing over कर रहा है figure को enlarge करके देखते हैं यह यहां पर यह crossing over है यह दोनों sister chromatrix है बट यह sister chromatrix नहीं है एक chromatrix इसका और एक chromatrix इसका यह आपस में non-sister chromatrix दो homologous chromosome के बीच में crossing over हो रहा है इसके बाद reunion होगा मतलब इसका कुछ भाब इसमें चलाएगा इसका कुछ भाब इसमें चलाएगा इसका हम लोग करते है recombination मतलब यह एक अलग combination होगा अब हम उगी देखते हैं कि recombination nodule क्या है यह protein axis है यह आपका sister chromatrix है यह दूसरा sister दूसरे क्रोमोजोम का है यह दूसरे क्रोमोजोम का है यह यह दुनों आपस में non-sister chromatrix है और जब non-sister chromatrix crossing over करता है यह आपस में जूड़ते हैं इसी तरह का एक complex बनता है जिसमें एक central element होते हैं और यह transverse तरीके से इस तरह से central region बनाता है तो जहां पर crossing over होता है उसी खमर्ण करते हैं recombination nodules next है deplutin stage deplutin stage deplutin stage को रिक उनाइज करने का सबसे इसी तरीका है कि यहां पर syneptanomal complex dissolve हो जाते हैं नहीं दिखेंगे और जो tendency था recombination का वह भी separate हो चुके हो होंगे सिर्फ crossing over का साइट है वह एक्सचेंज हो चुके होंगे अब उसमें जो X-sip structure होता है उसको मुलोग काते हैं काईजमाटा यह फिगर में आप देख सकते हैं यह जो X-sip structure इसको मुलोग काते हैं काईजमा और अगर O-sites की बात करें कुछ vertebrate का यह parental homologous chromosome है अब देख सकते हैं यह maternal एक यह chromosome है यह chromosome है यह आपस में दुनों sister है sitter chromatids यह दुनों आपस में non-sister chromatids हैं और crossing over इन्हीं दुनों के बीच होगा non-sister chromatids के बीच crossing over होगा और genetic material का exchange हो जाएगा next the final stage of meiotic prophes is the dikinesis dikinesis को पहचानने का सबसे अच्छा तरीका है इसमें kaismata नहीं दिखेगा terminalization of kaismata यही इसका पहचान है kaismata खतम हो जाएगा और यह cytokinesis करने लगेगा during this phase the chromosome are fully condensed and meiotic spandle is assembled to prepare the homologous chromosome for separation इसमें separation चुरू हो जाएगा for the end of dikinesis जब यह अंत होने बला रहागा dikinesis करका the nucleus disappears nuclear invaluable also breakdown dikinesis represents the transition to metaphase dikinesis करने का मतलब है कि pro phase last होने बला है और यह metaphase में enter करेगा metaphase में enter करने के लिए होने लिए सब कुछ nucleus disappear हो जाएगा nuclear invaluable breakdown हो जाएगे metaphase में enter होगा यह है metaphase 1 metaphase 1 करने मतलब है कि meiosis 1 का metaphase है bivalent chromosome align होंगे equatorial plate पे metaphase plate the microtubules from the opposite poles of the spandle attach to the pair of homologous chromosome हम लोग पिछला देख चुके है metosis में metaphase में equatorial plate पे आ जाते है अब है enaphase में separation होगा the homologous chromosome separates while sister chromatids remain associated at their centromere mitosis में centromere divide हो गया था mitosis में centromere divide हो गया था main difference में metosis में होता है यहाँ पर centromere divide नहीं कर रहा है यहाँ पर sister chromatids साथ में है बस वह अलग हो जाएंगे तो telophase में nuclear membrane and nucleus reappear होने लगेगा cytokinesis सुरू हो जाएंगा और इससे diet बनाएंगा मतलब 2 cell बनाएंगे बहुत सारे cases में chromatids disperse होते हैं बहुत सारे cases में chromatids disperse नहीं होता है मियोसिस के बीच मियोसिस 1 और मियोसिस 2 के बीच में एक short gap होता है interkinesis यह बहुत ही short lab होता है और interkinesis के बाद prophase 2 शुरू होगा जो काफी simple होते है और यह prophase 2 just metotic division होता है तो हम लोग figure से समझेंगे आप एक बार समझें short में revise कर लेते हैं यह prophase 1 है यहां पर chromosome formation होगा इसके बाद इसमें कई सारे subdivision थे Leptotene, Jagotene, Pacitene, Diplotene, Dikinesis यह subdivision में यहां पर synapsis हुआ recombination हुआ crossing over हुआ इसके बाद ही आया metaphase 1 में plate पर centromere का division नहीं हुआ क्योंकि यह mutic है sister chromatid के साथ ही यह एक दूसरे के opposite pole पर चला गया चुकि यहां पर division नहीं हुआ centromere का sister chromatid साथ में है इसलिए जो next generation होगा उसमें number a chromosome half-half हो जाएंगे तो फिर telophase 1 आएगा telophase 1 में दो rotor cell बन गए जिसमें number chromosome half हो गया अब यह है prophase 2 just a prophase 2 division prophase 2 इसके बाद metaphase 2 आएगा यहां पर centromere divide करेंगे आप simply difference देख सकते है इसलिए तर नमर अप chromosome same होते है और यह telophase 2 में total number of daughter cell 4 होंगे parent cell में जितना भी number of chromosome होगा उसका आधा इस daughter cell में 4 में chromosome होग अब it's time to ask the questions पहला questions आता है what factor initiate the cell division दूसरा question हो सकता है what is difference between the mitosis and meiosis तिसरा how to get reduce the number of chromosome मियोस अगर आपने पूरी वीडियो को देखा है तो आप सभी question का जबाव दे सकते हैं क्या factor initiate केरता है एक तो end by series U और दूसरा signal difference आप बहतर समझ सकते हैं क्या है मैं तो end of phase 1 में है end of phase में difference है कैसे reduce होता है क्योंकि end of phase के कारण ही इसमें sentiment divide होता है इसमें sentiment divide नहीं होता है तो अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप comment box में सवाल लेख सकते हैं biology से related या इस chapter से related कोई भी क्वैरी हो sales cycle, sales division feel free to ask the questions in comment box अगर इसकी answer की बात करें हमने जैसे बता दिया sales growth जब उसका end by series U disturbed होता है और या तो फिर signal के कारण cell division हो सकता है जानती है differences हम लोग की mitosis क्या है meosis क्या है equation division है reduction division है और कैसे reduce होता है simple सी बात है in mitotic anaphase sentiment divides यह ही मेंडिजन है और anaphase 1 mutic का sentiment divide नहीं करता है स्रीख chromosome homosophobus chromosome move हो जाता है opposite pole के तरफ thank you so much for watching my video please like and subscribe my channel and support us अब हमारे चैनल को like करें subscribe करें और इस तरह support करते रहें थाकि मैं आपके लिए इसी तरह biology lecture बनाता रहूं thank you so much for watching this video वह मैं आपके बास आपके बास आपके पूल लाफ आता है आता है आता है झाल झाल